रामायण फेक है, ये एक ऐसा स्टेटमेंट है जो हमें रोजाना सुनने को मिलता है। यूट्यूब पर एक सो कॉल्ड बुद्धिजीवियों की लॉबी है जिनके जीवन का मकसद यही है कि वो रोज सुबह उठें और रामायण के बारे में बुरा भला बोलें। दोस्तों, ये बुद्धिजीवी जब भी रामायण के बारे में बुरा भला बोलते हैं तो तब उनके पास देने के लिए एक यही लॉजिक होता है कि रामायण इसलिए फेक है क्योंकि वो साइंटिफिक नहीं है। आपके सामने जब कोई इस तरह के लॉजिक रखता होगा तो आप भी एक बार को घबरा जाते होंगे कि आखिर इसका जवाब क्या देना है। लेकिन आज इस वीडियो को पूरा देखने के बाद आप ये भी जान जाएंगे कि कौन से ऐसे बुद्धिजीवी हैं जो रामायण को सच नहीं मानते और उनके लॉजिक का जवाब क्या है। हमारी बातचीत में सबसे पहले हम जिस सो कॉल्ड बुद्धिजीवी के बारे में बात करेंगे वो हैं सोशल मीडिया गुरु विकास दिव्य कीर्ति। इनके बारे में लोगों को लगता है कि ये बहुत सुलझे हुए और शांत इंसान हैं, लेकिन आइए इनका एक और चेहरा देखें। एक मुंह से निकला राम और उसका पेट भरा था, ये विचार हैं हमारे विकास सर के। आगे विकास सर धर्म के बारे में बात करते हैं। धर्म लोगों को बर्बाद कर रहा है, लेकिन धर्म से ज्यादा ऑफलाइन कोचिंगों ने बच्चों को बर्बाद किया है और ये भी इन्हीं कोचिंग्स ने बताने की कोशिश की है कि कोई इंसान अगर आईएएस बन जाए तो वो मोक्ष प्राप्त कर लेगा। लेकिन धर्म को स्कैम बताने वाले विकास सर कभी इस स्कैम के बारे में बात करेंगे? यहां तक तो फिर भी ठीक था, लेकिन विकास दिव्य कीर्ति ने हद तब कर दी जब उन्होंने ये बयान दिया
कि हे सीते, अगर तुम्हें लगता है कि युद्ध मैंने तुम्हारे लड़ा है तो तुम्हारी गलतफहमी है। युद्ध तुम्हारे लिए नहीं लड़ा है, युद्ध अपने कुल के सम्मान के लिए लड़ा है। और रही तुम्हारी बात, जैसे कुत्ते द्वारा चाटे जाने के बाद घी भोजन योग्य नहीं रहता है, वैसे तुम अब मेरे योग्य नहीं हो।
बाद में विकास दिव्य कीर्ति बड़े बड़े लेफ्ट विंग के चैनल्स पर जाकर अपनी सफाई दे आए, लेकिन उनका ये बयान अच्छी तरह से दर्शाता है कि वो किस तरह की सोच रखते हैं। अक्सर जब उनके इस तरह के बयानों की बात की जाती है तो तब उनके फॉलोअर्स बोलते हैं कि ये उनकी छोटी सी क्लिप है, अगर उन पर आपको कोई बात करनी है तो पूरी तीन घंटे की वीडियो देखिए। लेकिन इनके विकास सर पूरी रामचरितमानस कब पढ़ेंगे? वो एक लाइन पर पूरी क्लास को मिसगाइड कर देते हैं। कल को यही स्टूडेंट जब सर्विस में होंगे तो तब वो रामचरितमानस और उसे मानने वालों के साथ कैसा व्यवहार करेंगे, कभी सोचकर देखिए। अब बढ़ते हैं हमारे अगले रंगे सियार की तरफ, और वो ध्रुव राठी के अलावा कौन हो सकता है। उन्होंने अपनी कई वीडियोस में रामायण को ओपनली क्रिटिसाइज किया है। ध्रुव रामायण को इतिहास नहीं मानते, वो कहते हैं कि ये एक काल्पनिक कहानी है।
ऑब्वियसली रियल नहीं हो सकता।
करेक्ट।
जब मुझे रामायण महाभारत की कहानियां सुनाई गई थी बचपन में, मैंने कहा था ये कैसे पॉसिबल हो सकता है कि ये बंदरों की सेना थी और ऐसा था और ये विमान उड़ते थे उस टाइम पे। तो <laughs> ऐसे ही मतलब क्या बोलेंगे इसे, क्रिटिकल थिंकिंग और लॉजिकल रीजनिंग के बेसिस पर ही मैंने बचपन में ही ये कंक्लूजन रीच किया कि नहीं हो सकता, ये रियल नहीं हो सकता, कुछ सेंस नहीं बनाता।
ध्रुव के इस तरह के बयान उनके फॉलोअर्स के मन में रामायण के प्रतिहीन भावना भर देते हैं। ध्रुव खुद तो नास्तिक हैं ही, वो साथ में दूसरों को भी नास्तिक बनाना चाहते हैं। दोस्तों, ध्रुव राठी हों या विकास दिव्य कीर्ति, ये लोग अक्सर कोशिश करते हैं कि धर्म को साइंस के रडार में लाया जाए ताकि विज्ञान के बलबूते ये हमारे धर्म को फेंक और मिथ्या साबित कर दे। लेकिन आगे ऐसी रिसर्च है जिसकी मदद से आप वैज्ञानिक ढंग से सनातन और श्री राम को सच साबित कर सकते हैं। श्री राम, महाभारत या रामायण पर शक करना भारत के अस्तित्व पर शक करने जैसा है, लेकिन दुराचारियों को उनकी भाषा में जवाब देना जरूरी होता है। ये विज्ञान के माध्यम से हमें नीचा दिखाते हैं, लेकिन आज हम विज्ञान के रास्ते ही अपने आप को सही साबित करेंगे। रामायण की शुरुआत होती है श्री राम के जन्म के साथ, और वाल्मीकि रामायण में लिखा है कि श्री राम का जन्म चैत्र माह के नौवें दिन हुआ था। इस दिन सारे ग्रह अपनी मेजर एक्सिस पर थे और अयोध्या से उन्हें साफ देखा जा सकता था। नासा का एक सॉफ्टवेयर है जिसका नाम है प्लेनेटेरियम सॉफ्टवेयर। जब उस पर यह देखा गया कि आठ में से सात ग्रह अपनी मेजर एक्सिस पर जब थे तो तब दिन कौन सा था, तो जवाब आया नौ जनवरी पांच हजार एक सौ चौदह। यह जवाब अंग्रेजी कैलेंडर में था, लेकिन जब इस कैलेंडर को भारतीय कैलेंडर में बदला गया तो तब दिन चैत्र मास की नौवीं तिथि का निकाला यह डाटा भले ही पांच हजार एक सौ चौदह बीसी की तारीख बता रहा हो, लेकिन जब ये देखेंगे कि इससे पहले ये संयोग कब बन रहा था तो तब तारीख आएगी लगभग एक मिलियन साल पहले की, और यही वो समय है जब रामायण असल में घटित हुई थी। लेकिन एक साइंटिफिक सबूत से इन लोगों का क्या होगा? हमारा अगला सबूत ये पूरी तरह से साबित कर देगा कि रामायण को एक मिलियन साल पहले ही लिखा गया था। ये सबूत है चार दांतों वाला हाथी। हो सकता है कि आप इसके बारे में पहली बार सुन रहे हो, आपने मैमथ के बारे में सुना होगा जिसे पाषाण काल का बताया जाता है, लेकिन ये हाथी उससे भी पुराने हैं और रामायण में इनका जिक्र है। रामायण में जब सुंदरकांड के दौरान हनुमान जी लंका में एंट्री लेते हैं तो उसी समय उन्हें इस तरह के हाथियों से लड़ना पड़ता है। ये हाथी तेरह फुट लंबे होते थे। आप पॉज करके सुंदरकांड के इस पूरे डिस्क्रिप्शन को पढ़ सकते हैं। जब वैज्ञानिकों को इस तरह के हाथियों का अवशेष मिला तो तब वो हैरान रह गए, क्योंकि ये नॉर्मल हाथी और यहां तक कि मैमथ से भी ज्यादा ताकतवर हुआ करते थे। लेकिन वाल्मीकि रामायण में इनका जिक्र पहले से था। लेकिन इन हाथियों के बारे में बात करते समय सो कॉल्ड बुद्धिजीवी आपसे ये जरूर पूछेंगे कि क्या सिर्फ इनके बारे में बात कर लेने से वाल्मीकि रामायण सच्ची साबित हो जाती है? अक्सर वो सवालों को ऐसे ही घुमाते हैं कि एक भोले भाले और सीधे इंसान के पास जो मैनिपुलेशन करना नहीं जानता उसके पास कोई जवाब न रहे। लेकिन आप यहाँ क्रक्स को समझने की कोशिश करिए। हमारा ये मकसद नहीं है कि हम ये साबित करें कि वाल्मीकि रामायण सच है या नहीं। इस पॉइंट से ये साबित होता है कि वाल्मीकि रामायण हिस्ट्री की एक घटना है, वो काल्पनिक नहीं है, क्योंकि हमें आज तक नहीं पता था कि चार दांतों वाले हाथी होते हैं। तो जरा सोचिए कि इस बात का आखिर महाकवि वाल्मीकि को कैसे पता चला। रामायण के बारे में कहा जाता है कि उसे हाल फिलहाल में हजार दो हजार साल पहले लिखा गया है।
लेकिन क्या हजार दो हजार साल पहले किसी को इस जानवर के बारे में पता था? क्या किसी भी दुनिया के किसी और ग्रंथ में इस तरह के हाथियों का जिक्र है? जवाब है नहीं। तो फिर हजार दो हजार साल पहले महाकवि वाल्मीकि को ही इनके बारे में कैसे पता चला? अब बढ़ते हैं हमारे अगले सबूत की तरफ। विज्ञान कहता है कि 17 दिसंबर 1903 ये वो तारीख थी जब राइट ब्रदर्स ने पहली बार प्लेन उड़ाया था। तो क्या उससे पहले इस दुनिया में किसी को प्लेन के कॉन्सेप्ट के बारे में भी नहीं पता था? अगर ऐसा है तो पुष्पक विमान कैसे एग्जिस्ट कर सकता है? दोस्तों, पहले तो समझने वाली बात यह है कि हम बात कर रहे हैं दो अलग-अलग युगों की। एक टेक्नोलॉजी दूसरे युग में नहीं जाती और जब भी नया युग शुरू होता है तो तब उसे अपनी तकनीक खुद बनानी पड़ती है। लेकिन ये बात भी वही समझ सकता है जो युगों के कॉन्सेप्ट को समझता हो। आज इस बातचीत में हम किसी को समझाने की कोशिश नहीं करेंगे, बल्कि विज्ञान के सवाल का जवाब विज्ञान से ही देंगे। साल 1918 में पंडित सुब्रया शास्त्री को यह पता था कि दुनिया में प्लेन का आविष्कार हो चुका है और अब आने वाले समय में कोई भी इस बात पर यकीन नहीं करने वाला कि भारतीय संस्कृति में प्लेन्स का होना कोई नई चीज नहीं है। उन्होंने आने वाली पीढ़ी को जागरूक रखने के लिए एक किताब लिखी जिसका नाम है वैमानिका शास्त्र। इसमें पंडित सुब्रया शास्त्री ने हर उपनिषद, वेद और ग्रंथ को कंपाइल किया है जिसमें प्लेन्स के बारे में बात की गई है और रेफरेंस भी उन्हीं श्लोकों का दिया गया है जो कि प्लेन्स की साइंस के बारे में बात करते हो। अगर कहा जाए कि ये किताब पढ़कर आप प्लेन्स की टेक्नोलॉजी को समझ जाएंगे तो गलत नहीं होगा। जब दुनिया प्लेन का कॉन्सेप्ट भी नहीं जानती थी तो तब इस तरह के श्लोक लिखना जो प्लेन की टेक्नोलॉजी को वैसे ही डिफाइन करें जैसे कि आज प्लेन बनते हैं, तो इससे रामायण काल में पुष्पक विमान होने की बात को बल मिलता है। ये एक ऐसा उजाला है जिसे आंख बंद करके भी झुठलाया नहीं जा सकता, लेकिन लोग झुठलाते हैं। जैसे हमारे माननीय सुप्रीम कोर्ट के रिटायर्ड जज मार्कंडे काटजू लिखते हैं कि मैं और मेरे परिवार के लोग जब भी पुष्पक विमान और ब्रह्मास्त्र में लैस एटम बॉम्ब के बारे में बात करते हैं तो तब हमें हंसी आती है। तो दोस्तों, ये थे रामायण और उससे जुड़े वैज्ञानिक सत्य। हमने आपसे वीडियो की शुरुआत में कहा था कि आप इन साइंटिफिक लॉजिक को रखकर किसी के भी सामने रामायण को साबित कर सकते हैं, लेकिन ऐसा नहीं हो सकता क्योंकि ये लोग उस सच को सुनना नहीं चाहते। हमने आपके सामने जो भी फैक्ट रखे उसके बारे में रिसर्च करने में हमें एक से दो दिन का समय लगा, लेकिन विकास दिव्य कीर्ति, ध्रुव राठी या जस्टिस मार्कंडे काटजू जैसे लोग जो कि समाज के बुद्धिजीवी हैं और इनके फॉलोअर्स मानते हैं कि ये सुबह शाम पढ़ने लिखने में ही इन्वॉल्व रहते हैं, क्या इन जैसे लोगों को ये सच नजर नहीं आते होंगे? इनको ये सच नजर आते होंगे, लेकिन ये उस सच को देखना नहीं चाहते। इन सभी सबूतों में हमने अब तक राम सेतु का जिक्र नहीं किया है, श्रीलंका में मौजूद हिमालय पर्वत के एक हिस्से का जिक्र नहीं किया है, लेकिन ये लोग जो रामायण को इमेजिनेशन बता रहे हैं वो जानते सब हैं, लेकिन मानते क्यों नहीं हैं? क्यों? क्योंकि इससे उनकी ऑडियंस को खुशी मिलेगी, उनका राजनीतिक झुकाव सेटिस्फाइड रहेगा। ये लोग ये मान सकते हैं कि सिंधु घाटी सभ्यता हमसे एडवांस थी, लेकिन रामायण और महाभारत के एडवांस होने पर इन्हें हंसी आती है। काटजू साहब ने तो राम को भगवान तक मानने से इनकार कर दिया है, ये जानते हुए भी कि इंडियन पिनल कोड की धारा छियानवे, एक सौ चौवन, दो सौ पिचानवे और दो सौ अट्ठानवे के अंतर्गत किसी की धार्मिक भावनाओं को ठेस पहुंचाना गलत है, लेकिन एक सुप्रीम कोर्ट का जस्टिस भी नियमों के प्रति अवेयर होने के बावजूद नियम तोड़े तो आगे क्या कहा जा सकता है। इन सब के बाद एक राम भक्त के पास आखिरी रास्ता बचता है। वो ये कहता है कि रामायण को असली मत मानिए, राम को भगवान मत मानिए, महापुरुष मत मानिए, एक सामान्य इंसान और अयोध्या का राजा समझिए। आप काल्पनिक समझना चाहते हैं तो वो भी समझ लीजिए, लेकिन जिन बातों को वो सिखाना चाहते थे उन्हें सीख लीजिए। ये लोग उस पर भी तैयार नहीं होते, इसलिए इस तरह के इन्फ्लुएंसर से दूरी बनाए रखिए। आप इन्हें किसी भी ढंग से समझा नहीं सकते। तो अब आप कमेंट में जय श्री राम लिखकर जयकारा जरूर लगा दें और इस वीडियो को इतना ज्यादा शेयर कीजिए कि हिंदुस्तान के हर घर तक ये वीडियो पहुंच सके। धन्यवाद।